सो हेलो और वेल्कम बाक तो येट अनदर वीडियो नमस्कार आदाब गुड इविनिंग सस्त्रियकाल अस्सलाम अलेकूम आप सभी का एक बर फिर से स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे और आज के वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं वो बात होने वाली है एक ऐसे टॉपिक पे जिसके बारे में हर एक प्रोग्रामर हर एक यूट्यूब के वीडियो में या फिर कह सकते हो कि हर एक कॉलेज ट्रेंड को जिसने भी अभी अभी शुरुआत करी है ऐसा इंसान जिसने अभी अभी coding के शुरुवात करी है उसके दिमाग में ये question हमेशा रहता है चाहे वो data structure से related हो चाहे वो competitive programming से related हो चाहे वो web development से related हो या चाहे वो तुम्हारा किसी भी is coding related चीज से हो तो उसमें एक प्रश्ण हमेशा रहता है और वो प्रश्ण क्या है वो प्रश्ण है कि भाईया हमें mathematics कितनी चाहिए होगी अगर हम programming करना चाहते हैं तो how much mathematics should we know हमें कितनी mathematics की जरुरत होगी दूसरा question कि क्या अगर हमें mathematics नहीं आती तो क्या हम programming नहीं कर पाएंगे क्या हम competitive programming नहीं कर पाएंगे तीसरा question programming के या फिर programming world के हर एक field में कितनी कितनी mathematics चाहिए field कहुन कहुन से programming हो गई data structures हो गया competitive programming हो गई आपका web development हो गया android हो गया front end हो गया web हो गया back end हो गया game development हो गया तो जितनी भी अलग अलग fields हैं उसमें कितनी mathematics चाहिए तो ये प्रश्ण मेरे पास बहुत जगे से आए तो आज उन सभी प्रश्णों का तुम्हें इस एक छोटे से वीडियो में 8-10 मिनन का वीडियो जाएगा उसमें तुम्हें पूरा पूरा डीटेल मिलने वाली है कि हाँ किस तरीके से या कितनी mathematics के जुने था या अगर तुम्हें maths नहीं आती तो तुम क्या-क्या चीज़ें कर सकते हो ठीक है तो शुरुआत करते हैं हम इस वीडियो की मैं हूँ आपका फ्रेंड प्यूशका अदमिश्रा एंड लेट्स स्टार्ट तो जनाब होता क्या है कि आपको ये प्रश्ण हमेशा खाता है आपके फ्रेंड्स बोलते हैं आपके कलीक्स बोलते हैं तुम्हारे टीचर्स बोलते हैं कालेज के कि भाई साब मैथमेटिक्स की थोड़ी बहुत अवश्यक्ता है तो सेम चीज मैं भी तुम्हें यही बोलूगा कि अगर तुम्हें मैथमेटिक्स नहीं आती तो थोड़ी सी डिफिकल्टी हो सकती है और या अगर मैं इसको सिंपल में बात करूँ कि हाँ प्रोग्रामिंग के लिए तुम्हें मैथमेटिक्स की जरूरत है तो एक चीज यहाँ पे लिख लो कि मैथ की तुम्हें जरूरत पढ़ेगी तो यह चीज एक गाट बात किर लोगोग कि अगर तुम्हें प्रोग्रामिंग वर्ल्ड में घुशना है तो तुम्हें मैथमेटिक्स तो चाहिए तुमने 8th में भी Maths पढ़ी है, तुमने 12th में Mathematics पढ़ी है, और कुछ लोग जो है वो PhD तक की Mathematics कर जाते हैं, तो Mathematics बहुत तरीके की होते हैं, एक सबजी वाला, एक चाय वाला, उसको भी तुमें Maths चाहिए होती है, जोड़ना, गटाना, गोड़ा भाग, Profit Loss वाली चीज चाहिए है, तो जहां पर B आए, जहां पर Intermediate आए, यहां जहां पर Advanced आए, वो समझ लेना की ऐसी है, तो Basic में मैं मान के चलता हूँ कि 0 से 9th तक की Mathematics, Intermediate में तुम्हारा 10th और 11th की Mathematics, और Advanced में तुम्हारे 12th तक की जतनी भी Mathematics है, या फिर above 12th जो भी थोड़े बहुत ची तो हम इस वीडियो को थोड़ा एक Short Way में रखते हैं, या फिर एक Categorized Way में रखते हैं, तो Categorized Way में इस तरीके से रखूँगा कि सबसे पहले हम बात करेंगे Competitive Programming की और DSA की, कि Data Structure और Competitive Programming के लिए तुम्हें कौन-कौन से Maths के Topic आने चाहिए, देखो, क्या होता है कि यह दोनों चीजे एक जैसी है, बट पहले हम Data Structure समझते है, Data Structure क्या है, जिसमें आप Arrays, Arrays पढ़ते हो, Link List पढ़ते हो, Stack पढ़ते हो, Q पढ़ते हो, Graph पढ़ते हो, और तुम Trees विगरा है, यह सब पढ़ते हो, ठेक है, तो इसके लिए तुम्हार पास एक Basic Level of Mathematics जो है, व Log के, कैसे आता है, O Log N, ठीक है, O N Log N, या कुछ इस तरीके की Time Complexity आती है, तो भाहिस साब, अगर आपको Log ही नहीं पता होगा, आप उस Field में ही नहीं जा पाऊगे, आप पता ही नहीं पाऊगे, Log 2 कितना होता है, Log 2 into 3 आप कैसे निकाल सकते हो, तो Basic से Log के Equations, Equations Solve करना, कौन कौन से Equation, Linear Equation in 2 Variables, 2 Variable में, 3 Variable में कैसे आप Solve कर सकते हो, तो ये चीज़ें जरूरती ही, और मैंने कुछ लिष्ट बना रखी है, यहाँ पर ताकि मैं भूलना जाओ, इसलिए मैं वही देख रहा हूँ, ठीक, और तुम्हें क्या चाहिए, और तुम्हें Basic Concepts चाहिए, Basic Concepts कौन कौन से बोल सकते हो, कि जैसे हमें Graph के Questions solve करने होते हैं, तो Graph में तुम्हें कुछ Basics of Graphs, like कि अगर जैसे हम Algorithm बना रहे हैं, और तुम्हारे पास कुछ ऐसा करके Graph आ गया, तो ये कौन सा Graph है, तुम्हें ये पता होना जाए, तो मैं बोल सकता हूँ कि Basic of Graphs के हलके Full क Basics तुम्हें पता होना चाहिए, तो ये Equations हो गया, Locks हो गया, Graph basics हो गया, तो ये सब चीज़ें अगर तुम Clear होगी थोड़ी बहुत भी, तो तुम क्या कर सकते हो, तुम इसमें data structure पर जा सकते हो, क्यों, क्योंकि ये तीनों चीज़ें किसमें काम आने वाली हैं, तुम्हार multiplication, आप पूछोगे भईया, वो सब नहीं चाहिए क्या, कि integration, differentiation, और बोल दो कि probability, statistics, तो जी नहीं, अगर आप सिर्फ आप data structures world में जा रहे हो, सिर्फ सेखना चाहते हो, तो उसके लिए आपको सिर्फ इतनी 3-4 चीज़ों कि आवशकता है, बस, basic mathematics में यही आता है, कि जोड़ सकते हो, बहुत easily, अब सुछ कर जाते हैं, हम competitive programming पे, competitive programming के, अगर तुम code forces के question देखो गया, code chef के question देखो गया, तो उसमें जब code chef के long challenges होते हैं, तो long challenges होते हैं, बहुत भरमार होती है, उसमें mathematics के questions की, इस field में आने के लिए, if you want to be a pro in the competitive programming world, तब तुम्हें यहाँ पे आने क के लिए, तुम्हें कौन कौन सी चीज़े चाहिए, तब तुम्हें यहाँ पे चाहिए होगा log, थोड़ा advanced level का, तब तुम्हें यहाँ पे चाहिए होगा pnc, pnc means permutation and combination, combination कैसे बनता है, permutation कैसे बनता है, तब तुम्हें यहाँ पे चाहिए होगा probability, क्योंकि बहुत सारे questions तुम्हें यहाँ पे ऐसे आते है, तब यहाँ पे नंबर theory थोड़े चाहिए होगे, like prime factorization हो गया, prime number हो गया, probability वाले question हो गया, जो मैंने लिख दिया, और कभी-कभी court shift में तुम्हारे ऐसे questions पूछ लेते हैं, जो कि advanced level आले जागा, तुम जाओगे छटे रहात्वे नंबर पे court shift के long challenges में, तो वहाँ पे भाई साब, तुम्हारे पास integration भी तुम्हारे पास दिया होता है, तुम्हारे पास differentiation भी दिया होता है, बट यह क्या चीज़ा होती है, यह थोड़ी से rare case में तुम्हें मिलती है, तो यह दो चीज़ों हटा दो, तुम्हें log, pnc और probability, यह थो probability, curved graph हो गया, increasing graph है, decreasing graph है, ठीक है, यह straight line graph है, linear graph है, तो ऐसे graph वाले, ठीक है, competitive grounding ने, questions ऐसे आजाते हैं, probability के base पे, pnc पे तो हरे पड़े हैं, वहाँ पे questions, बहुत सारे तरीके से, integration और differentiation, थोड़ा सा equal equal आता है, मतलब आते हैं, एक दब को दो questions नमारे फस्ते हैं, तो, तो इसे साब से मैं अगर बोलूँ कि data structure के लिए तुम्हें कैसी चाहिए, तुम्हें basic चाहिए, और इसके लिए तुम्हारे पास 10th से लेके 12th वाली कुछ basic चाहिए, यानि कि intermediate level वाली तुम्हे mathematics आनी चाहिए, जो कि हम mathematics वहाँ तक पढ़ते हैं, बस, इससे आगे कुछ नहीं इससे आगे कुछ नहीं, discrete mathematics ना, statistics ना, ठीक है, कोई भी ऐसे concept नहीं, मैं करता हूँ, integration, differentiation छोड़ दो, कोई बात नहीं यार, एक दो कुछ नहीं भी होते हैं, कुछ बिदिकत नहीं है, ठीक, तुम्हें नहीं भी आता है, इतना, इतना clear कर लो, अगर competitive program के जाना है, तो, समझे बात, अब, प्रश्न यह आता है, कि भी हमें तो विल्कुल भी नहीं आती है, अब क्या हम नहीं कर पाएंगे, जी नहीं आप कर सकते हो, क्यों नहीं कर सकते है, एक तुभारे अंदर सीखने वाल attitude रहना चाहिए, अगर तुम्हें data structures सीखने जा रहे हो, तो तुम्हे कोई दूसरी चीज सीख रहा है अभी तक, जो तुम्हें अभी तक पढ़ा नहीं, तो if you are not from the mathematics background, और तुम बोलते हो कि मझे सिफ addition, subtraction के अलावा कुछ भी नहीं आता, not even like logs के मुझे पता ही नहीं, equations में solve ही नहीं कर पाता, x, y, z वाली, तुझे आप थोड़ा सा wait करो, एक टाइम दो, books उठालो, अपनी 8th, 9th, 10th, 10th की दो books पढ़ी होगी, उसमें linear equation 2 variables वाले graph होते हैं, questions होते हैं, इसली solve कर सकते हो, या फिर questions आएं, उन questions को देखो और उनके solutions देखो किस तरीके से तुम उसको solve कर सकते हो, तो जैसे ही ये चीजे करने लग होगे, तुम इस चीज question को solve कर सकते हो, तो data structure और computer programming के लिए तुम्हार पास इतना सा basic सा concept अकर तुमने कर लिया, तो फिर हाँ बस तुम इसी चीज को आराम से यहां से निकाल सकते हो, ठीक है, तो यह बहुत ही simple से चीज है, मतलब इसके आगे कुछ आगे ज्यादा पढ़ना ही नहीं, तो इतनी mathematics साती है, that's enough for data structures, हाँ, तो अब बात करते हैं, data structures होना निकल के development part में, development part में मैंने एक चीज को ले रखा है, web development, web development को आप दो पार्ट में डिवाइड करते हो, front end और back end, तो front end और back end के लिए, आप web development और mathematics चाहिए, अब देख लो कितनी चाहिए, मैं भी बिताता हु तुम्ह पता चल जाएगा भी यहीं पर, देखो, जब भी तुम front end पर जाओगे, front end पर आई तो तुम्हें दिख रहोगा, front end, मतलब front end लिखा हुआ, ठीक, और ये back end लिखा हुआ, clear, front end पर जाओगे, तुम्हें basically क्या करना होता है, तुम्हें से designing करनी होती है, अब designing कैसे करते हो, तुम्हें यहां पर लिखा होगा कि तुम्हें पास rectangle बनाना है, मुझे इतना सा area है चाहिए, यानि यह पूरे web page में से 30% area में, मैं यहां पर headers डालूँगा, यहां पर मैं krausel डालूँगा, यहां पर कोछे डालूँगा और डालूँगा, तो तुम्हें यह सब चीजे पत होने चाहिए, तो अगर मैं सिर्फ web के front end की बात करूं, तो just you only need the basic, basic का भी basic, कितना, सिर्फ addition, subtraction, multiplication, division, और कुछ area वाले जैसे की rectangle का area length into breadth, square का area side square, ठीक है, coordinator, moderator वाले थोड़े बहुत चीजे तो पता होना चाहिए, ताकि तो मुझे चीज को design कर सो, तो designing is very must, ठीक है, area of circle, pi r square, circumference of circle 2 pi r, तो इस तरीके से तुम इसको कर सकते हो, तो यानि कि अगर designing की बात करूं है, तो designing में basic level of mathematics, till the fifth class, बास, इस से ओपर कुछ नहीं, ठीक, तो महारत हाजे, वालब इतनी तो आती है math, इतनी तो महान के चलता हो, तुम्हारे अंदर logic होगा, तो इतनी तो math करी ल तुम्हें क्या करना पड़ता है, तुम्हें database design करना पड़ता है, तुम्हें system design करना पड़ता है, तुम्हें ऐसी ऐसी चीजे design करनी पड़ती है, जिससे कि तुम यह क्या करते हो, तुम्हें वो चीज, मतलब, वो तुम्हारा app crash ना करे, तुम्हारी website crash ना करे, तो उस बेस यदे में नह dato मैं इस चीए टस्यक्टर लेवल वाली Massachusetts चाहिए जाई है एक चाहिए ऐसे टेक्टर लेवल वाली तुम्हें इसमें mathematics रिख इसवह डियन है फ्ट्रेक्ट कुछिस के दिखा ह commenting ऩर अज जैसे तुम्हें क्लाइंट कोई होगा या फिर तुम जिसके अंडर में काम कर रहे हैं तुम जिसके लिए काम कर रहे हो चाहता है कि भी बैकेंड अब दिखा सकते हो कैसे बना रहो तो उसके लिए आपको थोड़ा विजुलाइजेशन पार्ट पर फोकस करना पड़ेगा mathematics कितना DS level वाला क्योंकि आप उसमें designing करते हो आपको उसमें थोड़े से मतलब question थोड़े से वैसे typical आजाते हैं जिसमें आपको देखना पड़ता है आपको उसमें logarithm वाले question भी करने पड़ते हैं questions भी solve करने पड़ते हैं कब crash हो जाएगा multiplication हो जाए तो back end में थोड़ा सा high level mathematics तो तुम्हारे पास option यह मिल गया कि अगर तुम्हें mathematics नहीं आती और तुम थोड़ा नहीं भी सीखना चाहते हैं मतलब तुमने एक समझ के रखा है कि भाया मैं तो सीखना ही नहीं मतलब math से बिलकुल दुश्मनी 36 का अंकला मेरा और math का web का front end पकड़ लो खतम करो या back end मे तो इतना सा अगर करोगे अब बात करते हैं mathematics statistics के उसके लिए एक मा separate video बनाऊगा जिसमें statistics जो है वह machine learning और data science वाली mathematics जो चाहिए वह हम उसमें बात करेंगे ठीक तो इतना साथ में चाहिए मतलब इसके लिए भी तुम्हें basic और intermediate में बेस पे जाना है बस computer programming world में थोड़ा intermediate जले जाओगे अधरवाइस basic level of mathematics is done बस इतना बहुत है यही number theory और क्या logarithms equation solve कर सकते हो addition subtraction वगरा कर सकते हो पस that's enough it's all good to go अब इसके आगे तुम पूरी तरीके से मतलब free हो अपने आगे questions करने के लिए थोड़े typical आते है उसको मतलब उसके solution देख लो देख लो क्या concept लग सब्सक्राइब करना है लाइक कभी-कभी सीव फिरस्तिसमस आजाता है प्राइम फैक्टराइजीशन के मैं प्राइम फैक्टर निकालना पता हो तो यह सब जैसे competitive मैं मैंने बताया न उसमें तुम्हें number theory आनी चाहिए अच्छी खासी प्राइम फैक्टर सब्सक्राइब है है cf-lcm वाले थेक तो वह उस तरीके से निकाल सकते हो ओके तो क्लियर रहना इतना कि competitive programming data structure, web का front end और back end तो अगर मैं increasing order में लगा हो तो सबसी कम mathematics में चाहिए web development के front end में उसके बाद data structure में उसके बाद back end में उसके बाद फिर तुम्हारा competitive programming में अगर advanced level जाना जाते हो competitive programming तो otherwise that's enough DSA वाले maths आती है that's enough तुम कर सकते हो DSA की mathematics code shift पे जादा जरूरत होती है hacker rank या heat code या geeks for geeks अगर कर रहो तो वहाँ पे जादा जरूरत नहीं होती है तो I hope तुम्हें यहां से आज तुम्हें clear हो गया होगा कि mathematics इतनी जरूरत है और क्या तुम्हारे अंदर एक question clear हो गया होगा कि क्या mathematics अवश्यक है जी हाँ अवश्यक है आपको थोड़ी basic level of maths आनी चाहिए नहीं आती है सीख सकते हो मैं DSA की series शुरू करूँगा वहाँ से सीधे हम mathematics सरी शुरूआत करेंगे अभी कुछ एक दो वीडियो से निकल जाएं ऐसे थोड़े जिसमें मैं तुम्हारे अंदर भी एक idea आजाए कि what you want ठीक है तो that's all from this video जैसा तुम्हारा कोई suggestion question सुझा हो तो comment box नीसे खुला हुआ है कोई specific topic पर वीडियो चाहते हो नीचे comment पर मुझे कर सकते हो कि भया ये वाला वीडियो बना दो ठीक है मुझे personal message जो लो करते हो personal कह सकते है LinkedIn पर मुझे तुम contact कर सकते हो मेरा telegram group join कर सकते हो तो सब कुछ सारे link नीचे description में दे रखे हैं जतने भी playlist होगाना है सबके description open करके check कर लो तुमारे काम की चीज हो कि नहीं कुछ एक दो चोटी मुटी चीजे कर देना like like कर दो इस वीडियो को share कर दो और sharing is बहुत ज़रा जरूरी अगर तुम कोई चीज सीख रहे हो और तुम चाहते हो कोई दूसरा भी सीख ले तो कि तुमारे share करने से कोई सीख सकता है कर दो दो कर दो इस बहुत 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 दुमारे की चीजे कोई सीख सकता है